हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग profit and loss से रिलेटेड जो भी इम्पोर्टेंट एंड टफ क्वेश्चंस पूछे गए हैं अभी तक उनको सॉल्व करना सीखेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस पे ये बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा जाता है कि जब भी गणना जो की जाती है, गणना अगर वो विक्रय मूल्य के आधार पर करी जाए तो कैसे करते हैं, इस पे काफ़ी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इजी क्वेश्चन होते हैं, बस आप एक बार अगर कॉन्सेप्ट समझ लेंगे तो बहुत आसानी से कर पाएंगे। देखिए इसमें क्या होता है, मैंने आपको क्या बताया था कि कॉस्ट प्राइस हमेशा हंड्रेड माना जाता है। इसका रीजन क्या होता है कि जो भी गणना या फिर जो भी कैलकुलेशन होती है परसेंटेज प्रॉफिट या फिर प्रॉफिट की, वो हम लोग किससे करते हैं, कॉस्ट प्राइस से। ठीक है, लेकिन क्या बोल रहा है अब क्वेश्चन को देखिए, वो क्या बोल रहा है कि किसी वस्तु के विक्रय मूल्य के आधार पर की गई गणना के अनुसार हानि 25% पाई गई। ठीक है, तो क्रय मूल्य के आधार पर हानि का प्रतिशत बताइए। तो देखिए जब हानि जो है विक्रय मूल्य के आधार पर करी जाए तो अब आपको करना क्या है, आप सेलिंग प्राइस को कितना मान लीजिए, हंड्रेड। ठीक है, तो हंड्रेड जब सेलिंग प्राइस हो गया और हानि 25% है, तो देखिए जब 100 पे बेच रहे होंगे तो मुझे 25 रुपए की हानि हो रही है, क्योंकि सेलिंग प्राइस का ही 25% हानि है, तो स-, और 100 पे बेच रहे हो तो 25 रुपए की जो है हानि हो रही है, तो कॉस्ट प्राइस कितना रहा होगा, 125। ठीक है, समझ पा रहे हैं आप। क्या कीजिए, सेलिंग प्राइस को 100 मान लीजिए। देखिए 100 मानने में ही पूरा कॉन्सेप्ट है, आप 100 कहां पर मानते हैं, सवाल में कैसे उस 100 को चेंज करा रहा है, वही आपको समझना है। जब वो विक्रय मूल्य के आधार पर गणना करवाता है तो आप विक्रय मूल्य को पहले 100 मान लीजिए, तब आपको क्रय मूल्य या फिर सीपी की वैल्यू पता चल जाएगी। अब वो पूछ रहा है क्रय मूल्य के आधार पर हानि का प्रतिशत बताइए, तो देखिए हानि कितने की हुई, 25 की, और क्रय मूल्य कितना है हमारा 125, तो ये कितना हो जाएगा 1/5, यानी कि कितनी हानि हो गई हमारी 25%, सॉरी 1/5 कितनी होगी, 20% की हानि हो गई। ठीक है, तो ये हमारा आंसर कितना आ जाएगा, 20% की हानि होगी। अब सिमिलर टाइप का ये भी क्वेश्चन है, देखिए विक्रय मूल्य पर 20% की हानि के पश्चात हानि वस्तु के लागत मूल्य के कितनी प्रतिशत है। तो अभी मैंने आपको बताया कि आप सेलिंग प्राइस को कितना मान लीजिए, 100। ठीक है, तो 20% की हानि हो रही सेलिंग प्राइस की, तो 20 की हानि हुई होगी तो खरीदा कितने में रहा होगा, 120 में, और 100 की बेच रहा हूँ। ठीक है, तो अब देखिए 20/120, अब क्योंकि लागत मूल्य के हिसाब से हानि पूछ रहा है तो 20/120 यानी कि 1/6 यानी कि 16 सही 2/3% की हानि हो रही होगी। ठीक है, तो इस तरह से हम लोग ऐसे क्वेश्चंस को करते हैं। इस पे बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं, यहाँ पे दोनों हानि के क्वेश्चन पूछे गए हैं। अगर लाभ का होता तो सेम टाइप का ही मैं एक आपको छोटा सा लिख के दे देता हूँ। जैसे बोला जाए कि विक्रय मूल्य पर अगर काउंट किया जाता है और 20% का लाभ हो रहा है, ठीक है, तो क्रय मूल्य के आधार पर बताइए। तो सेम चीज है, 100 रुपए की अगर मैं बेच रहा हूँ और 20% का लाभ हो रहा होगा तो मैं कितने की खरीद के लाया हूँ, 80 की खरीद के लाया रहा हूँ। ठीक है, तो 20 का लाभ हो रहा है और अब पूछा जाए कि क्रय मूल्य के आधार पर, तो 20 बटे क्रय मूल्य कितना हो गया 80। ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा 1/4 यानी कि 25%। ठीक है, तो ये क्या हो गया कि जब क्रय मूल्य के आधार पर देखेंगे तो 25% का लाभ होगा, और अगर विक्रय मूल्य के आधार पर देखेंगे तो 20% का ही लाभ होगा। ये एक अलग से क्वेश्चन मैंने आपको सिर्फ समझने के लिए बता दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब देखिए ये क्वेश्चन थोड़ा इसमें एलिगेशन का यूज होता है, इसलिए मैंने अभी इसको नहीं समझाया था, लेकिन अगर किसी ने पूछा है तो उसे देख ले, आसानी से आप समझ पाएंगे। दो किस्म के गेहूं हैं, एक कितने का है 20 रुपए पर केजी है और दूसरा कितना है 25 रुपए पर केजी है, ठीक है। और किस रेशियो में मिलाए गए, पांच रेशियो चार में, ठीक है। तो पूछ रहा है उसने दोनों को मिला दिया तथा मिश्रण को 24 के भाव से बेच दिया, ठीक है। तो मिश्रण वो कितने के भाव से बेच रहा है, 24 के भाव से। सौदे में उसे क्या प्राप्त हुआ, हानि या लाभ। तो देखिए जब आप इनको पांच रेशियो चार में मिलाएंगे तो पहले तो इनका आप कॉस्ट प्राइस ही निकाल लीजिए कि कितना आपका लग गया, ठीक है। तो देखिए 20 वाला 5 और ये वाला 4 और दोनों को मिलाएंगे तो नेट कितने, 9 से आप डिवाइड कर दीजिए, ठीक है। तो 20 पंचे 100 और 25 चौके ये भी 100 आ जाएगा, ठीक है। तो ये कितना आपका टोटल नेट कॉस्ट प्राइस कितना आ गया, दो सौ बटे नौ। दो सौ बटे नौ की वैल्यू अप्रॉक्स आप जस्ट देख लीजिए कितनी होगी, नौ दूनी अट्ठारह और ये कितने बार जाएगा, दो बार फिर से, तो 22 के अप्रॉक्स उसको कुछ कॉस्ट प्राइस पड़ रहा है उसको, ठीक है। और बेच कितने में रहा है, 24 में। तो अब वो क्या पूछ रहा है, कितने का क्या सौदे से उसे क्या प्राप्त हुआ होगा। तो देखिए प्रॉफिट हुआ होगा ये तो आपको साफ-साफ दिख रहा है, बस आप इसको अगर सॉल्व कर लेंगे तो आप एग्जैक्ट वैल्यूज भी निकाल सकेंगे। या फिर मैं इसको अगर परसेंटेज वैल्यू अगर पूछी गई होती, इसमें उसे पूछ रहा है सौदे में उसे क्या प्राप्त हुआ होगा, तो वैसे तो प्रॉफिट दिख रहा है, अब ऑप्शंस भी नहीं है तो इसको मैं थोड़ा सा कर देता हूँ। इसकी वैल्यू अप्रॉक्स के बजाय आप थोड़ा सा और निकाल लीजिए, तो ये कितना आ रहा है, नौ दूनी अट्ठारह के दो, फिर से नौ दूनी अट्ठारह, ये ट्वेंटी टू पॉइंट ऐसे टू टू करके जाएगा और ये 24 में बेच रहा है। तो अगर सिर्फ प्रॉफिट के ऑप्शंस हों तो आप सीधे से देख सकते हैं कितने की प्रॉफिट हो रही होगी, वन पॉइंट सेवन सेवन ऐसे करके प्रॉफिट होगा, सेवन सेवन एट करके, ठीक है। या फिर अगर परसेंटेज में पूछा गया हो तो one point seven seven eight upon twenty two point two two, ठीक है। तो इस तरह से अगर ऑप्शंस होते तो मैं और इसको एक्सप्लेन कर पाता, ऑप्शंस नहीं है इसमें। नेक्स्ट देखते हैं। अब देखिए ये क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एक व्यापारी ने अपने वस्तुओं को उनके क्रय मूल्य से 20% अधिक पर अंकित किया, तो क्रय मूल्य कितना हो गया 100, तो अंकित कितने पे किया होगा 120 पे। उसने आधी वस्तुओं को उनके अंकित मूल्य पर, एक चौथाई को 20% की कटौती पर, शेष को 40% की कटौती पर। अब देखिए ये क्वेश्चन कैसा है, बाद में क्या किया गया, 4 पे डिवाइड किया गया, तो इस पे आप पहले से ही इसको 4 से मल्टीप्लाई कर लीजिए, ठीक है। तो आपका नेट कॉस्ट प्राइस कितना आ गया 400, ठीक है। और यहाँ पर भी 4 से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये कितना हो गया 400 अस्सी, ठीक है। तो अब वो क्या बोल रहा है, आधी वस्तुओं को उनके क्रय मूल्य पे, तो आधी को क्रय मूल्य पे ही, सॉरी अंकित मूल्य पे, तो अंकित मूल्य कितना है 120 किया है, तो आधी यानी कि दो को, तो दो को कितना है 240 पे ही उसने बेच दिया, ठीक है। अब आधी को उसने क्या किया, यानी कि सॉरी एक चौथाई, एक चौथाई कितनी है 120 है, इसको क्या 20% की कटौती पे, तो इसका आप 20% डिस्काउंट दीजिए इस पे, तो कितना आ जाएगा 24 रुपए इस पे घटा दीजिए, यानी कि छियानवे रुपए में बेची। और शेष यानी कि फिर से 120 बची हुई है, उसको 40% की कटौती पे, तो इसका 40% निकालिए, जो कितना आ जाएगा 48 आ जाएगा, यानी कि कितने पे बेचा होगा, आप इस पे अट्ठाईस सौ में अट्ठाईस घटाएंगे तो कितना आ जाएगा बहत्तर, ठीक है। तो ये कितने पे बेचा है उसने, बहत्तर रुपए पे बेचा होगा, ठीक है। तो नेट उसका देखिए कितने में उसने बेचा हुआ है, ये देखिए अगर इस सवाल में आप करना चाहें तो इसको ये दोनों पूरा एक साथ ऐड कर लीजिए तो भी आपका आंसर आ जाएगा 200, और यहाँ पे ये कितना हो जाएगा, देखिए मैं ऐड कर देता हूँ, छः दो आठ और नौ और सात वन सिक्सटी एट, ठीक है, वन सिक्सटी एट ये आ गया, और 240 और ऐड कर दूंगा तो ये कितना हो जाएगा, इस पे 240 और ऐड कर लीजिए, आठ छः चार दस जीरो एक चार सौ आठ, तो उसे आठ रुपए का प्रॉफिट हो रहा है 400 में, तो आठ बटे चार सौ निकाल लीजिए कितना आएगा, इस, ये कितने बार जाएगा, आठ पाँच चालीस, एक बटे पचास, यानी कि दो प्रतिशत का उसे प्रॉफिट हो रहा होगा, ठीक है। इजी क्वेश्चन था, थोड़ा सा आप अगर सॉल्व करना पहले एक बार ट्राई करें, आप वीडियोस देख लीजिए तब आप आसानी से कर भी पाएंगे। नेक्स्ट देखते हैं। अब देखिए ये एक अच्छा क्वेश्चन है, इस पे पूछा गया है कि चीनी के मूल्य में साढ़े बारह प्रतिशत की कमी होने पर एक व्यक्ति कुछ रुपए में 9 किलोग्राम चीनी अधिक खरीद पाता है। यदि मूल्य में साढ़े बारह प्रतिशत वृद्धि होती तो वह कितनी खरीद पाता चीनी, चीनी कितनी यहाँ पे होगा, कितनी चीनी कम खरीद पाता। ये क्वेश्चन में थोड़ा सा मिसिंग है, हैंड रिटन है, आप लोगों को क्वेश्चन अच्छा है इसलिए मैंने इसको लिया है, अदरवाइज आप बुक जहां से भी देखें वहां से क्वेश्चन पूछा कीजिए, ठीक है। देखिए ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है, इसको आप ध्यान से समझ लीजिए। देखिए साढ़े बारह प्रतिशत आपको पता है कितना होता है, एक बटे आठ, यानी कि अगर पहले मूल्य कितना आठ रहा होगा तो अब कितना हो जाएगा सात, ठीक है। तो देखिए कितने की कमी हुई है, एक की कमी हुई है, आठ अगर पहले मूल्य था एट रुपीज पर केजी अगर मूल्य था तो अब मूल्य कितना हो गया सेवन रुपीज पर केजी, ठीक है। अब वो क्या बोल रहा है कि नौ किलोग्राम चीनी अधिक खरीद पाता। देखिए इसमें रुपए नहीं दिया, अगर रुपए दिया होता तो बहुत इजी क्वेश्चन हो जाता, लेकिन रुपए नहीं दिया, उसने क्या बोला है कि नौ किलोग्राम चीनी अधिक खरीद पाता है। तो देखिए वो कितने रुपए लेके गया होगा एक्स्ट्रा, आप ये निकाल सकते हैं। देखिए सात रुपए पर केजी हो गया है और पहले आठ रुपए पर केजी था, तो वो नौ किलोग्राम अधिक खरीद पाया, इसके लिए वो नौ रुपए नौ किलो और सात रुपए पर केजी ये रेट है, यानी कि तिरसठ रुपए जो है वो एक्स्ट्रा लेकर गया होगा। पहले जो है वो तिरसठ रुपए एक्स्ट्रा लेके गया होगा, वो मान के गया होगा कि आठ रुपए पर केजी है तो वो कुछ रुपए लेकर गया होगा, लेकिन उसके पास तिरसठ रुपए एक्स्ट्रा बच गए होंगे, ठीक है। तो ये चीज आपने यहाँ से निकाल ली कि नौ रुपए पर केजी है तो सात किलोग्राम क्योंकि हो गया था प्राइस, तो उसके पास तिरसठ रुपए एक्स्ट्रा बच गए होंगे। अब वो क्या बोल रहा है कि यदि मूल्य में साढ़े बारह प्रतिशत की वृद्धि हुई होती, यानी कि आठ से सात होने के बजाय रेट क्या हो जाता, आठ से नौ रुपए पर केजी हो जाता, तो क्या कितनी चीनी कम खरीद पाता। तो देखिए अब जो तिरसठ रुपए उसके पास एक्स्ट्रा थे वही वो तिरसठ रुपए क्या होते, यहाँ पर देखिए नौ से ये कितना हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा, तो ये कितना आ जाएगा, सात किलो, ठीक है। तो ये जो पहले उसके पास तिरसठ रुपए जो एक्स्ट्रा हो रहे थे वही जब आठ के बजाय नौ रुपए का बिकेगा तो उतने ही तिरसठ रुपए उसके पास अब क्या हो जाएंगे, कम पड़ जाएंगे। तो उसको अब क्योंकि अब रेट कितना है, नौ रुपए है, नौ रुपए पर केजी, तो नौ रुपए पर केजी से जब डिवाइड करेंगे तो कितना आ गया, सात किलो। ये सात किलो चीनी वो अब कम खरीद पाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब देखिए ये क्वेश्चन मैंने थोड़ा सा क्लास में भी एक बार समझाया हुआ है, आप फिर से इसको देख लीजिए। A article was sold at a profit of twelve percent, ठीक है, जैसा वो बोलता जा रहा है आप वैसा करते जाइए। अगर हंड्रेड परसेंट कॉस्ट प्राइस है तो कितने में बेच रहा होगा, एक सौ बारह परसेंट में, ठीक है। If the cost price would be ten percent less, जो कॉस्ट प्राइस है हंड्रेड के बजाय टेन परसेंट लेस, यानी कितने का होता, नाइन्टी परसेंट का होता, ठीक है। तो क्या बोल रहा है, और selling price would be five point seven five more, अगर सेलिंग प्राइस जो है वो कितना फाइव पॉइंट सेवन फाइव ज्यादा होता तो क्या होता, थर्टी परसेंट उसका प्रॉफिट जो है, then would be profit of thirty percent, thirty percent का प्रॉफिट होता। तो कॉस्ट प्राइस अब कितना है, नब्बे, और प्रॉफिट कितने का चाहिए, थर्टी परसेंट, यानी कि ट्वेंटी सेवन, नौ त्रिक सत्ताईस, इतना और होगा तो ये कितना आ जाएगा, एक सौ सत्रह परसेंट, ठीक है। तो देखिए इसमें परसेंट में कितना डिफरेंस है, पाँच परसेंट का, तो पाँच परसेंट की वैल्यू कितनी है, फाइव पॉइंट सेवन फाइव, तो एक परसेंट की वैल्यू कितनी आ जाएगी, पाँच से डिवाइड कर दीजिए, वन पॉइंट वन फाइव, ठीक है। तो एक परसेंट की वैल्यू आ गई वन पॉइंट वन फाइव। अब पूछ क्या रहा है, कॉस्ट प्राइस, तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देते एक सौ पंद्रह आ जाता, लेकिन क्या पूछ रहा है, at what price should it be sold to make a profit of twenty percent. तो ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट चाहिए तो हम कितने में बेचेंगे, एक सौ बीस परसेंट में, तो ये कितना आ जाएगा, एक सौ बीस से आप इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए, देखिए एक जीरो से तो एक जीरो कट जाएगा तो इलेवन पॉइंट फाइव हो जाएगा। इलेवन पॉइंट फाइव इसको लिखिए या फिर इसको क्या लिख सकते हैं, तेईस बटे दो, और इसको मल्टीप्लाई किससे करेंगे, एक जीरो तो हटा दिया मैंने तो ये कितना है बारह, तो ये देखिए ये कट जाएगा, ये छह आ जाएगा, तो तेईस छंग एक सौ अड़तीस, ठीक है। तो इसका आंसर कितना आ जाएगा वन थर्टी एट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स।
अब देखिए ये जो क्वेश्चन है इसमें एक छोटा सा कॉन्सेप्ट आपका लग रहा है जिसको आप बहुत ध्यान से समझ लीजिए। उसमें क्या पूछ रहा है कि प्रतिशत लाभ पर बेचना होगा। देखिए लाभ या प्रतिशत लाभ जब भी पूछा जाए तो ये टफ सी वैल्यू दी है, इसका यूज आप नहीं भी करेंगे तो भी आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। देखिए क्या बोल रहा है कि कितने में खरीदा, छियानवे हजार में खरीदा है उसने, उसका दो बटे पांच भाग। मैं क्या मानता हूं कि पांच सौ रुपए में उसने खरीदा है, ठीक है। तो दो बटे पांच भाग यानी कि कितना, दो सौ रुपए का, ठीक है। दो सौ रुपए का जो पार्ट है वो कितने में, छह प्रतिशत हानि पर, छह प्रतिशत उसकी हानि। तो देखिए सौ पे छह होती तो दो सौ पे कितनी हो जाएगी, बारह रुपए उसकी हानि गई, ठीक है। और अब वह शेष भाग बेचकर कुल लाभ दस प्रतिशत का कमाना चाहती है, तो शेष भाग कितना है तीन सौ और कुल भाग कितना है पाँच सौ, तो वो लाभ कितना कमाना चाहती है दस प्रतिशत का, तो पाँच सौ का दस प्रतिशत कितना हो गया पचास, तो प्लस फिफ्टी। और नेट पे पूछ रहा है कि तीन सौ में कितने को बेचे, ठीक है, तो शेष भाग को कितने प्रतिशत लाभ पर बेचे। तो देखिए आपको नेट फिफ्टी रुपी का प्रॉफिट चाहिए और ट्वेल्व रुपी का लॉस हो चुका है, तो ये कितने पे मुझे एक्स्ट्रा बेचना पड़ेगा, पचास, तो प्रॉफिट चाहिए ही चाहिए, और इस बारह को भी कंपेंसेट करना है तो कितने पे, बासठ रुपए जो है एक्स्ट्रा प्रॉफिट पे बेचे, ठीक है। तो बासठ रुपए का जो प्रॉफिट लेना है वो कितने पे लेना है, तीन सौ पे लेना है, ठीक है। तो आप इसको सॉल्व कर लीजिए। देखिए तो ये जीरो से जीरो, ये तीन से कटेगा कितनी बार जाएगा, ट्वेंटी सही टू बाई थ्री, यानी कि बीस सही दो बटे तीन प्रतिशत लाभ पर उसे बेचना पड़ेगा। तो देखिए मैंने इस वैल्यू का कोई यूज नहीं किया और तब भी मेरा आंसर आ गया। तो आपको ये चीज ध्यान रखनी है जब भी प्रतिशत लाभ हो, ये तो इजी से वैल्यू थी, अगर यहीं पे वो क्या करता है कि एक लाख बारह हजार ऐसी कोई टफ सी वैल्यू दे दी और तब आपसे सॉल्व कराएगा, तब आप और डिफिकल्टी में पड़ जाएंगे। तो क्या कीजिए, जब भी प्रतिशत लाभ हो आप इजी वैल्यूज अपनी तरफ से सौ या इस तरह से मान लीजिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब देखिए ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, ये सेम क्वेश्चन मैंने क्लास में कराया हुआ है फ्रेंड्स, ये आपने पूछा है, इसको अगर आपको देखना है तो आप लास्ट लेक्चर जो डिस्काउंट बेस्ड क्वेश्चंस का है उसमें मैंने फ्री वैल्यूज को करना सिखाया था, ठीक है, आप उसको देख लीजिए, उसमें भी आप इस क्वेश्चन को सेम क्वेश्चन मैंने इसको कराया हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसका आंसर फिफ्टी परसेंट आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब देखिए ये क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये कई बार पूछा भी गया है एफबी ग्रुप पर, जो मेरा ग्रुप है उस पर भी लोगों ने ये क्वेश्चन डाला हुआ था। इस क्वेश्चन को मैं यहाँ पे एक्सप्लेन कर देता हूँ क्या क्वेश्चन कह रहा है। देखिए mangoes are bought at ten rupee per hundred, ठीक है, यानी कि दस रुपए के कितने मैंगोज मिलते हैं, दस रुपए के सौ मैंगोज मिलते हैं, ठीक है। The rate per hundred at which they must be sold, तो पूछ रहा है कि सौ पर ही कितने वो बेचे जाएं, they must be sold so that the gain on hundred rupees, कि सौ रुपए का बेचने पर जो गेन हो वो कितने के बराबर हो, प्राइस ऑफ टू फिफ्टी मैंगोज। तो देखिए वो बोल रहा है कि सौ रुपए पर बेचा जाए, मतलब टोटल सौ रुपए यूज किए जाएं और कितने का प्रॉफिट हो जाए, दो सौ पचास मैंगोज का जो सेलिंग प्राइस हो, ठीक है, दो सौ पचास मैंगोज का जो भी सेलिंग प्राइस है उतने का प्रॉफिट हो जाए। तो देखिए इस क्वेश्चन को पहले समझ लीजिए।
जब आपको क्वेश्चन ये बोल रहा है कि सौ रुपए का गेन, सौ रुपए के यूज पे, ठीक है, तो सौ रुपए का पहले यूज कर लीजिए। तो सौ रुपए का यूज जब मैं करूँगा तो मैं कितने मैंगोज बेच दूँगा, वन थाउजेंड, ठीक है। अब वन थाउजेंड मैं मैंगोज बेचूँगा तो उस पर प्रॉफिट कितना चाहिए, तो देखिए वन थाउजेंड का सेलिंग प्राइस माइनस वन थाउजेंड का कॉस्ट प्राइस, इतना मैंने बेचा होगा, ठीक है। तो इस पे ये नेट प्रॉफिट होगा, ये गेन जो होगा ये कितने के बराबर हो, टू फिफ्टी मैंगोज के सेलिंग प्राइस के बराबर हो, उसने ये क्वेश्चन में कहा हुआ है, ठीक है। तो इसको आप मैं सॉल्व कर लेता हूँ, तो देखिए कितना आ जाएगा, थाउजेंड सीपी इस साइड चला गया और टू फिफ्टी इस साइड आ गया, तो कितना हो गया सेवन फिफ्टी एस पी, ठीक है। तो ये इसको एस पी अपॉन सी पी का मैं रेशियो निकाल लेता हूँ, तो ये कितना आ जाएगा फोर बाई थ्री, ठीक है। जीरो से जीरो कटा, पच्चीस चौके सौ, पच्चीस तिया पिछहत्तर, ठीक है। तो एस पी और सी पी का रेशियो मेरा आ गया चार बटे तीन। अब देखिए क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि मैं एक का सेलिंग सेलिंग प्राइस अगर चार है तो कॉस्ट प्राइस कितना तीन है, और क्वेश्चन में गिवन है कि दस रुपए के कितने मैंगोज मिलते हैं सौ, तो एक मैंगो का सेलिंग प्राइस कितना है, या एक मैंगो का बजाय मैं सौ का ही पूछा गया है, उसने सौ पे ही पूछा है, पर हंड्रेड पे क्या प्रॉफिट, पर हंड्रेड पे क्या होना चाहिए, द रेट पर hundred at which selling price उसने पूछा है। तो देखिए कॉस्ट प्राइस कितना है, सौ मैंगोज का कॉस्ट प्राइस कितना है, दस रुपए है, ठीक है। तो कॉस्ट प्राइस मेरे अकॉर्डिंग कितना है, तीन हो, ठीक है। तो तीन के अकॉर्डिंग कॉस्ट प्राइस कितना है, दस है, तो चार के अकॉर्डिंग मुझे निकालना है। तो देखिए तीन की वैल्यू कितनी है, दस, तो चार की वैल्यू कितनी होगी, तो देखिए दस बटे तीन, ये तो एक की वैल्यू आ गई, और चार से हो जाएगा मल्टीप्लाई, तो ये कितना आ जाएगा चालीस बटे तीन, तो ये कितना सॉल्व हो जाएगा तेरह छब्बीस तेरह उनतालीस सही एक बटे तीन, ठीक है। तो इसका आंसर कितना आ जाएगा तेरह सही एक बटे तीन। इसको आप एक बार फिर से समझ लीजिए। देखिए एक की वैल्यू नहीं निकालनी है, उसने पूछा है द रेट पर हंड्रेड, हंड्रेड पे रेट निकालना है, तो मैंने यहाँ पर इसलिए एक को नहीं सॉल्व किया क्योंकि हंड्रेड पे रेट निकालना है, तो मैं हंड्रेड का ही सीधे से कॉस्ट प्राइस मैंने लेके यहाँ पर रख दिया, तो मुझे क्या पता चल गया, सीधे से हंड्रेड के लिए सेलिंग प्राइस पता चल गया, जो कि वो क्वेश्चन में पूछ रहा है, ठीक है फ्रेंड्स।